Question दिया है two three dimethyl two butene can be prepared by heating which of the following compounds with a strong acid. ठीक है, इनमें से किसी एक कंपाउंड की हीटिंग करना है स्ट्रॉन्ग एसिड के साथ में, जिससे हमें ये प्रोडक्ट मिलना चाहिए। पहले हम क्या कर लेते हैं, केमिकल रिएक्शन लिख लेते हैं। तो ये आपका ए मान लीजिए कि रिएक्टेंट है और इसका हीटिंग किया जा रहा है किसके साथ में, स्ट्रॉन्ग एसिड के साथ में। ये हो गया स्ट्रॉन्ग एसिड, बन क्या रहा है प्रोडक्ट आपका टू ब्यूटीन, तो ये आपका टू ब्यूटीन बना दिया। ठीक है, टू ब्यूटीन, और यहाँ पे टू थ्री डाई मिथाइल है तो सेकेंड और थर्ड कार्बन में एल्काइल ग्रुप लगा दिया। ये बना आपका two three dimethyl two butene. अच्छा, इसमें total number of carbon atom कितने हैं, सिक्स कार्बन है। तो पहले हम ये चेक कर लेते हैं कि इन सभी रिएक्टेंट में क्या सिक्स कार्बन दिए हैं या नहीं दिए हैं। इसमें क्या हो गया, तीन हो गया, तीन तीन छः, सात कार्बन, सात कार्बन लीजिए, हमें छः कार्बन का अल्किन रहना। इसमें कितने कार्बन है, सिक्स कार्बन है, तो सबसे पहले इसी को ट्राई कर लेते हैं। अब देखिए यहाँ पे जो दिया गया है आपका सी एच थ्री है, थर्ड डिग्री का कार्बन है, ये आपका सी एच थ्री दिया हुआ है, यहाँ पर भी मैंने लगा दिया सी एच थ्री। ठीक है, और ये है आपका सिंगल बॉन्ड, ये सी एच डबल बॉन्ड, ये सी एच टू दिया हुआ है। ठीक है, अच्छा इसका रिएक्शन कराना है किसके साथ में, स्ट्रॉन्ग एसिड के साथ में। तो यहाँ पे मैं डाल देता हूँ स्ट्रॉन्ग एसिड। स्ट्रॉन्ग एसिड कोई भी ले लीजिए, H two S O four concentrate H two S O four ले लेते हैं, अच्छा concentrate H two S O four, ये हो गया आपका concentrate H two S O four. तो यहाँ से हमें क्या मिलेगा, स्ट्रॉन्ग एसिड है तो एच प्लस आयन मिलेगा नहीं मिलेगा, मिलेगा, ऑफकोर्स मिलेगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। ये पूरा प्लस आई इफेक्ट दिया हुआ है, अगर ये प्लस आई इफेक्ट है तो प्लस आई के अपोजिट में हम हमेशा पाई बॉन्ड ब्रेक करते हैं। ठीक है, तो ये आएगा पॉजिटिव हो जाएगा, ये हो जाएगा नेगेटिव। और स्ट्रॉन्ग एसिड ने एच प्लस आयन दिया तो ये जाकर के इस नेगेटिव को ख़त्म करेगा, तो जो बनने वाला कार्बोकैटायन होगा ये आपका सी है। लीजिए मैं एल्काइल ग्रुप ऐसे मेंशन कर देता हूँ। ठीक है, अब ये हो गया सी एच, यहाँ पे आया पॉजिटिव चार्ज और ये बन गया क्या, सी एच थ्री बन गया। कौन से डिग्री का कार्बोकैटायन, सेकेंड डिग्री का मिला। अच्छा, यहाँ पे जो कार्बन है कौन से डिग्री का है, फोर डिग, फोर्थ डिग्री का, तो इसको क्या मैं थर्ड डिग्री में कन्वर्ट कर सकता हूँ? ऑफकोर्स रीअरेंजमेंट आपको कंसीडर करना है। ठीक है, तो यहाँ पे जो मिथाइल ग्रुप लगा हुआ है, अगर मैं मिथाइल शिफ्टिंग कराता हूँ, ठीक है, क्या कराता हूँ, मिथाइल शिफ्टिंग कराता हूँ, तो थर्ड डिग्री का कार्बोकैटायन मिल सकता है। ये आपका सी हो गया, यहाँ पे आएगा पॉजिटिव चार्ज और इस सेकेंड डिग्री से ये मिथाइल ग्रुप लग जाएगा, ये सी एच थ्री हो गया और फिर इसके बाद में ये आपका सी एच थ्री हो गया। सही डायरेक्शन में जा रहे हैं हम लोग। ठीक है, अच्छा अब देखिए यहाँ पे क्या है, इस कार्बन, अब ये कार्बन मेरे लिए अल्फ़ा कार्बन है। ठीक है, जिस कार्बन के पास में पॉजिटिव चार्ज है ये अल्फ़ा कार्बन हो गया।
तो अब बीटा कार्बन से मुझे क्या रिमूव करना है, हाइड्रोजन रिमूव करना है, क्योंकि ये जो केमिकल रिएक्शन स्टार्ट की गई थी स्ट्रॉन्ग acid के केस में स्टार्ट की गई थी, ये आपका H प्लस आयन रिलीज किया, जो H प्लस आयन से रिएक्शन स्टार्ट हुआ, रिएक्शन स्टार्ट तो हो गया, बट एट द लास्ट हमें वही H प्लस आयन रिमूव करना है ताकि हम ये, ये जस्टिफाई हो सके कि आपका जो एच टू एस ओ फोर है ये एक कैटलिस्ट की तरह काम कर रहा है, कैटलिस्ट की तरह, ठीक है। इसको ये इनिशिएट द रिएक्शन को इनिशिएट करता है, बट ये इसका कंजप्शन नहीं होता। अब देखिए अगर इसके रिस्पेक्ट में ये, ये क्या हो गया, बीटा कार्बन, ये बीटा कार्बन, ये आपका बीटा कार्बन, हमें उस कार्बन से, आ, उस बीटा कार्बन से हाइड्रोजन निकालना है जहाँ पर हमें मोर स्टेबल, मोर स्टेबल प्रोडक्ट मिले, ठीक है। ये आपका हाईली स्टेबल प्रोडक्ट है क्योंकि इसमें हाइपर कंजुगेशन सबसे ज़्यादा होने वाला है भाई। कितना हो जाता है यहाँ पे हाइपर कंजुगेशन, ट्वेल्व, ट्वेल्व हाइपर कंजुगेशन आ रहा है, तो स्टेबिलिटी तो इसकी बहुत ही ज़्यादा होगी। जो हाईली ब्रांच्ड अल्कीन होते हैं उनकी स्टेबिलिटी ज़्यादा होती है। तो हम क्या करते हैं कि इस बीटा कार्बन से ये जो आपका हाइड्रोजन है, ठीक है, ध्यान देंगे भाई, ये जो आपका बीटा हाइड्रोजन दिया हुआ है, अच्छा ये जो हाइड्रोजन दिया हुआ है इस हाइड्रोजन को अगर मैं हटाता हूँ, देखिए ये ज़्यादा डिलीट हो रहा है, तो मैं क्या करता हूँ इसके केस में जो आपको हाइड्रो-, हाइड्रोजन दिया, अगर मैं इस हाइड्रोजन को हटाता हूँ, ये डिफरेंट कलर चेक कर लेते हैं, अगर मैं इस हाइड्रोजन को हटाया तो यहाँ पे आएगी नेगेटिव चार्ज, यहाँ से H प्लस आयन आपका निकल जाएगा क्योंकि carbon is more electronegative than hydrogen, ठीक है। अब ये क्या पॉजिटिव नेगेटिव बॉन्ड बनाएंगे, ऑफ कोर्स, तो ये सी हो गया, इधर ये आपके दो एल्काइल ग्रुप लगे हैं, यहाँ पे डबल बॉन्ड हो गया और इस सी से भी दो आपके एल्काइल ग्रुप लगे हुए हैं। तो बोलिए ये सब्सटेंस बना नहीं बना, ऑफ कोर्स ये बन गया, ठीक है। टू थ्री dimethyl है, टू थ्री, इसको प्रॉपरली अगर लिखना चाहें सी डबल बॉन्ड सी आपका एल्काइल ग्रुप ऐसे हो गया, ये ऐसे लगाया जा सकता है, ठीक है, ये दोनों सेम हो गए। तो बी ऑप्शन में जो अल्कीन दिया हुआ है इसी से हम two three dimethyl two butane का फॉर्मेशन कर सकते हैं in the presence of strong acid. तो कौन सा आंसर हो जाएगा, B option is the right answer.